हेलो दोस्तों, welcome back to our channel study I Q judiciary. मैं अपूर्व शर्मा स्वागत करता हूं studyiq के इस ऑफिशियल चैनल पर। और आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए दो दो खुशखबरी। सबसे पहले मैं आपको legal vacancy जो कि cement corporation of India, government of India के अंदर निकली है, जहां पर आपको लीगल के पोस्ट पर काम करने का मौका मिलेगा। ये जो है आपकी कॉन्ट्रेक्चुअल बेस्ड वैकेंसी रहने वाली है और इसमें आपको देखने को मिलेगा कि आपका एक साल का कॉन्ट्रैक्ट होगा, उसके बाद सिक्स सिक्स परसेंट इंक्रीमेंट के बाद आपका ये तीन साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। और जितने भी लोग हमारे एडवोकेट हैं और वो एक्सपीरियंस रखते हैं दो साल का, तो वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि एक्सपीरियंस कब से काउंट होगा और कब से आपका एज अ बार काउंसिल में जब से आपने रजिस्ट्रेशन कराया तब से आपको जो है एक्सपीरियंस काउंट होगा, या फिर आपने किसी भी जो है स्टेट बार काउंसिल के अंदर अपने डिस्ट्रिक्ट की एसोसिएशन डिस्ट्रिक्ट एसोसिएशन की मेंबरशिप ले रखी है, हाई कोर्ट की ले रखी है या सुप्रीम कोर्ट की ले रखी है, तब भी आप जो है इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसमें आपको बेसिक फिफ्टी थाउजेंड के लगभग जो है पूरे पैसे दिए जाएंगे। इसके बाद इसमें आपको T A D A H R A plus जो है मेडिकल अलाउंसेस भी प्रोवाइड किए जाएंगे। तो बहुत ही अच्छी वैकेंसी है government of India corporation of जो है Cement Corporation of India के अंदर, जहां पर आपको इकतीस तारीख तक इस फॉर्म को जो है अपने रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू या फिर ऑफलाइन माध्यम से भेजना होगा। क्या क्या इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और क्या क्या इसमें आपको लिखकर भेजना है, ये डिटेल में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि दशहरा के उपलक्ष्य में studyiq लेकर आया है दशहरा सेल, और जो भी लाइफ फाउंडेशन बैच एट में एडमिशन लेने वाले बच्चे हैं उनके एडमिशन भी क्लोज हो रहे हैं कल, और आपको अभी दिया जा रहा है मैक्सिमम डिस्काउंट। जो studyiq का दो साल का प्लान है लाइफ फाउंडेशन बैच एट में, वो आपको आज की डेट में अगर आप ए पी यू का कोड यूज करते हैं तो आपको ए पी यू का कोड यूज करने पर दो साल वाला प्लान बाईस हजार नौ सौ निन्यानवे में और आपको तीन साल की वैलिडिटी का प्लान सत्ताईस हजार नौ सौ निन्यानवे में दिया जा रहा है। इसके रिस्पेक्ट में हम सेशन के लास्ट में चर्चा करेंगे और सारी डिटेल जो है लास्ट में डिस्कस करेंगे। मूविंग अहेड, अगर आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं, अपूर्व शर्मा ऑफिशियल ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, यहां पर मुझसे कनेक्ट होकर कोई भी जानकारी साझा की जा सकती है, या फिर अपूर्व शर्मा टू फाइव टू ये मेरा इंस्टा अकाउंट है। इन दोनों ही सोशल मीडिया हैंडल्स पर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं और कोई भी जानकारी मुझसे साझा कर सकते हैं। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अगर लॉ से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आपके लिए ये बेस्ट ग्रुप है, क्योंकि यहां पर आने वाली सारी legal vacancy चाहे फ्रेशर्स के लिए हो या फिर जो है हमारे एडवोकेट एक्सपीरियंस के लिए हो, सबके लिए मैं आपको प्रोवाइड करता हूं। और सबसे पहले आपको यहां पर जो भी जो भी हमारे पीसीएस जे के पीसीएस जे के नोटिफिकेशन आते हैं वो भी आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, तो आप इस पर मुझसे कनेक्ट होकर कोई भी जानकारी साझा कर सकते हैं। चलिए तो अब आते हैं वैकेंसी के ऊपर और डिटेल में ये सारी चीजें जानने की कोशिश करते हैं। देखिए ये है हमारा Cement Corporation of India, एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइजेस है और इसका जो ऑफिस है वो दिल्ली में सिचुएटेड है और दिल्ली के लिए ही ये बेसिकली वैकेंसी निकाली गई है। और ये एडवर्टीजमेंट आपको देखने को मिल रहा है कि अठारह अक्टूबर को रिलीज कर दिया गया है। इसमें आपके बहुत सारे अदर अदर पोस्ट भी आई हैं, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ अपने चैनल पर लीगल वैकेंसीज के बारे में डिस्कस करते हैं। तो अब हम लीगल वैकेंसीज के बारे में सारी चीजें डिस्कस करते हैं। आपको नीचे जाना होगा, पॉइंट नंबर इलेवन पर चार वैकेंसी देखने को मिल रही है और आपकी जो अपर एज लिमिट है वो थर्टी फाइव ईयर्स की रखी गई है। थर्टी फाइव ईयर्स तक के सारे कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, भर सकते हैं। दूसरा, इसमें अनरिजर्व की एक है, ओ बी सी की एक है, ई डब्ल्यू एस की एक है और एस सी की एक वैकेंसी है। और आपको यहां पर क्लियरली बताया गया है कि आपको क्या करना है, आपको जो है अपने एज और एक्सपीरियंस इकतीस दस दो हज़ार तेईस तक काउंट करना होगा और इसको जो है इकतीस दस दो हज़ार तेईस तक जो भी ऑफिशियल एड्रेस इसमें दिया गया है प्लस इसका फॉर्म भी इसी के साथ अटैच किया है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये हमारे लीगल की चार वैकेंसीज टोटल यहां पर देखने को मिल रही हैं। इसके साथ में आप देखिए लीगल में आपसे क्या क्या जो है क्या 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 एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांगा है। सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा कि जो इसका पोस्टल कोड है, जो आपका legal vacancy का जो पोस्टल कोड है वो है पोस्टल कोड नंबर इलेवन। इसमें मांगा गया है full time bachelor degree in law और the post graduation degree in the Bar Council of India recognise college university और the institute. इसका मतलब यह है कि जो भी स्टूडेंट या फिर जो भी लोग अपने अपने B A L L B या एल एल बी को कर रखे हैं या फिर उन्होंने अपने मास्टर्स प्रोग्राम को कर लिया है, एल एल एम को कर लिया है, तो वो सारे लोग जिनका कॉलेज या इंस्टीट्यूट या फिर उनकी university Bar Council of India की तरफ से रिकॉग्नाइज थी, वो सारे लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एडवोकेट एक्सपीरियंस की बात करें तो आपने एज अ एडवोकेट काम किया हो, लीगल कंसल्टेंट काम किया हो, लीगल असिस्टेंट रहे हो आप जो है किसी भी जो है एडवोकेट के, या फिर जो है solicitors of the office of law firm, आपने एज अ सॉलिसिटर या फिर जो है एज अ लॉयर किसी भी लॉ फर्म के साथ काम किया है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। दूसरा, as a law officer in the legal department of bank, financial institute, statutory corporation, company, state, central government, या तो आपने जो है क्या इन सारी संस्थाओं के साथ में काम किया हो तब भी आप जो है इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके साथ में आपको भेजना क्या क्या है, अपने जो है बार काउंसिल का एनरोलमेंट की एक कॉपी आपको भेजनी होगी। दूसरा, जो भी आपके बार एसोसिएशन हैं जहां पर आपने अपना रजिस्ट्रेशन एज अ एडवोकेट करा रखा है वो भी आपको भेजना होगा और अपने जो है क्या अपने उसी जो है संस्था से वो एक्सपीरियंस एडवोकेट का ले, लेकर जो है आप इस फॉर्म में अटैच करके भेजना है। इसके बाद आपको देखने को मिलेगा ये आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगी। इसमें कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं, ये आप पढ़ लीजिएगा। और इसमें आपको देखने को मिल रहा है कि ये जो है क्या ये फॉर्म आपको इकतीस दस दो हज़ार तेईस से पहले जो है क्या करना होगा, पांच बजे से पहले इस एड्रेस पर सेंड करना है। General manager H R cement corporation of India, postal box number three zero six one, Lodhi road, post office, New Delhi one one triple zero three. अब आप अपना फॉर्म इस पर जो है सबमिट करेंगे। फॉर्म इसका जो है इसी नोटिफिकेशन में नीचे दिया गया है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, कि इसमें जो सिलेक्शन होना है वो विदाउट पेपर होना है, आपके एक्सपीरियंस के बेसिस पर और आपके जो है आपके सारे डॉक्यूमेंट्स के बेसिस पर जो भी आप फॉर्म के साथ में अटैच करके भेजेंगे उसके साथ में होना है। तो याद रखने वाली बात सबसे इंपॉर्टेंट ये यहाँ पर आ जाती है कि आपको फॉर्म में कोई भी गलती नहीं करनी है और आपका जो भी एक्सपीरियंस है, आपने जहां जहां पर काम किया है वो सारी डिटेल्स जो है भेजनी है। सबसे पहले आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, शॉर्ट लिस्ट करने के बाद में आपका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के होने के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, प्लस आपका मेडिकल भी देखा जाएगा कि आप पूरी तरीके से उस जॉब के लिए परफेक्टली फिट है या नहीं। तो उसके बाद आपका इसमें डायरेक्टली चयन देखने को मिलेगा। कोई भी इसमें जो है आपको कोई भी क्या कहते हैं एग्जाम देने का जो है कॉलम नहीं है, एग्जाम के बेसिस पर सिलेक्शन नहीं होना है। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो जो भी हमारे एस सी एस टी से रिलेटेड कैंडिडेट है पैंतीस साल के बाद पांच साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया है और जो O B C non creamy layer में आते हैं उनको तीन साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया है। बाकी other age relaxation as per the central government के रूल आपको यहां पर प्रोवाइड किए गए हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर में मैंने बताया कि इंटरव्यू बेस्ड रहने वाला है और यहां पर जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे वो डॉक्यूमेंट्स के बेसिस पर आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और आपका सिलेक्शन इसमें हो जाएगा। इसके साथ आपको देखने को मिल रहा है कि आप जो है कैसे जो है क्या इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपके ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके होने चाहिए, जैसे आपकी टेंथ बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए, एज प्रूफ के लिए टेंथ की मार्कशीट या ट्वेल्थ की मार्कशीट आपको अटैच करनी होगी। अगर आप जो है रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो अपना जो है कास्ट सर्टिफिकेट इसमें रखेंगे। ई डब्ल्यू एस से अगर जो है आप बिलोंग करते हैं तो ई डब्ल्यू एस वाला रखेंगे। प्लस जो भी आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट इशू करने वाली अथॉरिटी है वो जो है अथॉरिटी के साथ में आपको क्या करना होगा, अपने एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट को भी भेजना होगा। ठीक है, तो ये सारी इसकी डिटेल है। एप्लीकेशन फीस में आपको एक ड्राफ्ट बनवाना है सौ रुपए का और सौ रुपए के ड्राफ्ट को जो है आपको अपने फॉर्म के साथ अटैच करना है। लेकिन यहां पर दूसरी बात बताई गई है कि जो भी हमारे S C S T P W female candidate हैं उनके लिए कोई भी फीस नहीं रखी गई है, वो डायरेक्टली इसको जो है डायरेक्ट जो है cement corporation of India को भेज सकते हैं। इसमें जो बेसिक सैलरी होने वाली है फॉर पोस्टिंग यूनिट की, उसमें आपको चालीस हजार रुपए वेतन मिलेगा। और अगर हम बात करें जो भी हमारे कॉर्पोरेटेड या रीजनल ऑफिस है या फिर जोनल ऑफिस है हमारे cement corporation of India के, चालीस हजार रुपए सैलरी के साथ आपको दस हजार रुपए अकोमोडेशन के भी प्रोवाइड किए जाएंगे। और आपका ये जो है कॉन्ट्रेक्चुअल बेस्ड वैकेंसी रहने वाली है, एक साल के लिए आपका अगर सक्सेसफुली जो है कॉन्ट्रैक्ट जो है क्या होता है पूरा होता है और आप cement corporation of India के साथ जो है इस लीगल पोस्ट पर काम करते हैं तो आपके इस टेन्योर को तीन बार बढ़ाया जा सकता है, जहां पर हर बार आपको फाइव परसेंट का इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा। उसके साथ में आपको देखने को मिलेगा ये आपके जो पोस्ट नंबर इलेवन है उसके सारे डिटेल्स है, मतलब आपकी legal vacancy का पोस्ट नंबर इलेवन है तो आपको ये जो है क्या इतनी जो है पेमेंट देखने को मिलती है। इसके साथ में देखिए ये इसका फॉर्म है जो कि आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से मिल जाएगा। आप cement corporation of India की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए और वहां से इस फॉर्म को डाउनलोड कर लीजिए। आपको इस परफॉर्मे को पूरे जो है अपने डिटेल डॉक्यूमेंट जो भी मैंने जानकारी दी है उसके साथ लिखकर भेजना होगा। और ये जो है आपको इकतीस तारीख से पहले करना है और थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर शाम पांच बजे से पहले आपका फॉर्म सबमिट हो जाना चाहिए। जो भी लोग हमारे रिजर्व कैटेगरी के हैं या महिलाएं हैं उनको फीस भरने की फीस के लिए डी डी नहीं बनवाना है, लेकिन अदर जो जनरल कैंडिडेट हैं उनको डी डी बनवाने की यहां पर आवश्यकता है। अगर आप ये फॉर्म जो है Cement corporation of India के वेबसाइट से नहीं ले पा रहे हैं तो आप डायरेक्टली मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं अपूर्व शर्मा ऑफिशियल इस टेलीग्राम ग्रुप पर। Apoorv Sharma official Telegram group पर मुझसे कनेक्ट होकर आप कोई भी जानकारी साझा कर सकते हैं और इस वीडियो के कंप्लीट होने के बाद मैं ये फॉर्म आपको यहीं पर प्रोवाइड करा दूंगा। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, या फिर आप मुझे इंस्टा पर भी मैसेज कर सकते हो अपूर्व शर्मा टू फाइव टू के इस इंस्टाग्राम अकाउंट पर। इन दोनों ही सोशल मीडिया हैंडल्स पर मैं आपको ये नोटिफिकेशन प्लस ये सारी चीजें यहां पर प्रोवाइड कराता हूं। अब आते हैं हम जो है एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट पर कि जो हमारा studyiq judiciary का लाइव फाउंडेशन बैच एट है, इसमें एडमिशन लेने की कल है आखिरी डेट और आ, कल ही है क्या हमारा दशहरा। इसी वजह से studyiq लेकर आया है दशहरा सेल और दशहरा सेल में आपको लाइव फाउंडेशन बैच एट में मैक्सिमम डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। दो साल की वैलिडिटी के लिए अगर आप इस लाइव क्लासेस में बैच में ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको बाईस हजार नौ सौ निन्यानवे में दिया जा रहा है और अगर आप इसको तीन साल की वैलिडिटी के साथ ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये आपको जो है सत्ताईस हजार नौ सौ निन्यानवे में दिया जा रहा है। अब आपको इसमें एडमिशन कैसे लेना है, आपको ए पी यू का कोड यूज करना होगा और आप जो है इन डिस्काउंट प्राइसेस पर एडमिशन ले सकते हो। जब हम बात करते हैं लाइव फाउंडेशन बैच एट की, तो ये बैच जो है आपका कॉम्प्रिहेंसिवली बारह महीने का लाइव बैच है और ट्वेल्व मंथ में आपको देखने को मिलेगा। इन बारह महीने में आपको देखने को मिलेगा क्लियरली कि आपको सारे major laws, minor laws, local laws भी कवर कराई जाएंगे। इसके साथ मेंस के प्रोस्पेक्टिव से आपको एक डेडिकेटेड जो है हर क्लास के हैंड रिटन नोट्स बनाकर दिए जाते हैं। इसमें टीचर्स के लेक्चर नोट्स तो आपको ही मिलते हैं। ये हमारा इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम के स्टूडेंट्स के लिए बैच रहने वाला है। इसमें आपको प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू की डेली बेसिस पर तैयारी कराई जाती है और बारह महीने में कॉम्प्रिहेंसिव तीनों ही स्टेजेस की इसमें तैयारी करते हैं। मेंस के प्रोस्पेक्टिव से चाहे आपकी आंसर राइटिंग हो या फिर जो है आपके इंग्लिश और हिंदी की लैंग्वेज पेपर की क्लासेस हो, जहां पर आप essay writing, précis writing, translation जैसी चीजें करते हैं। प्लस आपको जो जीके जीएस का पेपर है वो दो महीने में इस बैच में कॉम्प्रिहेंसिवली कवर कराया जाता है। प्लस इसमें आपको देखने को मिलेगा कि वीकली बेसिस पर लीगल और जनरल करंट अफेयर्स भी दिए जाते हैं। तो ये होल एंड सोल कंपाइलेशन है हमारा पूरा का पूरा। इसको हम पी टू आई बैच भी बोलते हैं। इसमें आपको सेकंड स्टेज मतलब मेंस की तैयारी डेली बेसिस पर दो लाइव क्लासेस होती हैं जिन जिनको चार बजे से लेकर आठ बजे तक शाम को शेड्यूल किया गया है। पहली क्लास मेजर लॉ की होती है और दूसरी क्लास माइनर लॉ की होती है। और अगर आप इस बैच में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप दशहरा सेल का फायदा उठाकर इस तरीके से इसमें एडमिशन ले सकते हैं। एडमिशन लेने का प्रोसीजर क्या होगा मैं आपको जल्दी से बता देता हूं। गूगल पर जाना है, फोन से, लैपटॉप से, टैब से या फिर किसी भी अदर चीज से। जब फिर आप जो है studyiq judiciary को सर्च करेंगे तो आपको हमारी original website live found original website W W W dot study I Q judiciary पर जाना होगा। उसके बाद आपको ये कोर्स थर्टी एट थाउजेंड का दिखाई देगा। थर्टी एट थाउजेंड में परचेज नहीं करना है, बाय now के ऑप्शन पर जाइएगा और यहां पर आपको दिखेगा पैंतीस मंथ की वैलिडिटी के साथ फोर्टी थ्री थाउजेंड में और जो ट्वेंटी फोर की मंथ की वैलिडिटी के साथ आपको जो है थर्टी एट थाउजेंड में मिल रहा है। लेकिन आपको अब भी इस पर मैक्सिमम डिस्काउंट लगाने के लिए ऑफर अवेलेबल में जाना है और ऑफर अवेलेबल में जाने के बाद आपको यहां पर नीचे आएंगे तो आपको एंटर कोड कूपन कोड डालने का ऑप्शन मिलेगा। इसमें आपको डिस्प्ले पे चल रहे मेरे नाम के तीन अक्षर डालने हैं, ए पी और यू। जैसे ही आप इसमें A P U A P U का कोड चाहे कैप्स लॉक में या फिर जो है हमारा स्मॉल लेटर्स में जैसे ही आप अप्लाई करोगे तो आपको देखने को मिल जाएगा कि आपका ए पी यू का कोड अप्लाई होते ही ये जो कोर्स है दो साल की वैलिडिटी का मात्र जो है बाईस हजार नौ सौ निन्यानवे में कल रात तक आपको दिया जा रहा है। और अगर आप इसमें तीन साल के लिए एनरोल करना चाहते हैं, मतलब आप इसको तीन साल के लिए इसके जो मेंटरशिप प्रोग्राम है, इसके जो हैंड रिटन नोट्स हैं, लेक्चर्स को आप अपने पास रखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो तीन साल वाले बैच में ए पी यू के कोड से सत्ताईस हजार नौ सौ निन्यानवे का दिया जा रहा है। अब इस बैच की क्या क्या स्पेशलिटी है, ग्यारह सौ से ज्यादा घंटे की लाइव our classes जो है आपको इसमें कराई जाती हैं। वन टू वन मेंटरशिप के अकॉर्डिंग एक पर्सनल डेडिकेटेड मेंटर हर एक स्टूडेंट को मिलता है, जो कि आपको स्टार्टिंग से लेकर लास्ट लास्ट तक, जब तक आपका कोर्स वैलिड रहेगा तब तक सारी चीजें बताता रहेगा कि आपके जो भी डाउट्स होंगे, जो भी आपके क्वेश्चंस होंगे, प्रीलिम्स के लिए क्या पढ़ना है, किस स्टेट के प्रीलिम्स में कौन सी अप्रोच रखनी है, मेंस के प्रोस्पेक्टिव से कैसी तैयारी करनी है, तो एक डेडिकेटेड मेंटर आपको मिलता है। इसमें आपको टीचर्स के लेक्चर नोट्स तो मिलते ही हैं जो कि बहुत बड़े बड़े होते हैं, लेकिन इसमें आपको डेडिकेटेडली आपको हैंड रिटन नोट्स हर एक टॉपिक के दिए जाते हैं। ये जो है हैंड रिटन नोट मेन्स के प्रोस्पेक्टिव से कैसे लीगल मैगजीन लिखनी है, कैसे केस लॉज लिखनी है, कैसे जो है आप अपने हर चीज को लिखकर कॉम्प्रिहेंसिव आंसर को लिमिटेड वर्ड्स में कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये जो है आपको मेंस के प्रोस्पेक्टिव से हर क्लास के हैंड रिटन नोट्स दिए जाएंगे। पंद्रह स्टेट्स की प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज और पंद्रह स्टेट्स के ही लोकल लॉ इसमें आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। और इस बैच में जो भी दो हज़ार तेईस चौबीस से आगे आने वाले किसी भी वर्ष में एडमिशन लेने के बाद मेंस को निकालेगा तो इनको interview guidance program free of cost दिया जाता है। तो आप इस तरीके से मान लीजिए आपने ए पी यू का कोड यूज किया, चौबीस हजार नौ सौ चौबीस मंथ की वैलिडिटी का कोर्स बाईस हजार नौ सौ निन्यानवे का, बाय now का ऑप्शन आएगा। इसमें जो है इतने सारे पेमेंट्स के ऑप्शन आपको दिखते हैं। इस माध्यम से जो है इनमें से किसी भी माध्यम से जो है आप पेमेंट करके इस बैच में एडमिशन ले सकते हैं। जैसे ही आप इसको लास्ट स्टेप को पेमेंट करोगे आपका एडमिशन हो जाएगा। और अगर आप studyiq judiciary के लाइव फाउंडेशन बैच एट में ए पी यू मतलब मेरे नाम के तीन अक्षर लगाकर जो है एडमिशन लेते हो तो आपको एक और कोर्स फ्री दिया जा रहा है दशहरा सेल में, Judiciary का महापैक। ये हमारा सोलह स्टेट्स का रिकॉर्डेड कोर्स है जहां पर आपको सोलह स्टेट्स के major law, minor law, local law free of cost दिए जाते हैं और आप जो है इस बैच को भी एक्सेस कर पाएंगे। अगर आपने दो साल के लिए एडमिशन लिया है तो रिकॉर्डेड बैच दो साल के लिए मिलेगा, तीन साल के लिए एडमिशन लिया है तो रिकॉर्डेड बैच तीन साल के लिए मिलेगा। तो आप आज ही जाकर एनरोल कर सकते हैं। अब क्या है, बहुत सारे बच्चों के दिमाग में डाउट आता है, क्वेरी आती है कि हम एक बार बात कर लें किसी से या फिर जो है हम जो है सर से इस बैच के बारे में और डिटेल ले लें। तो अगर आपको कोई भी डिटेल लेनी है लाइव फाउंडेशन बैच एट के बारे में, याद रखिएगा ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ पच्चीस अक्टूबर रात बारह बजे तक वैलिड है, तो आप इसका जल्दी से जल्दी फायदा उठा सकते हैं। अब याद याद क्या रखना है, अगर आपको इसके रिस्पेक्ट में कोई भी जानकारी साझा करनी है, कुछ भी पूछना है, कोई जो है क्या डाउट आ रहा है, तो आप मुझे directly Apoorv Sharma official Telegram पर सर्च कीजिएगा, अपूर्व शर्मा ऑफिशियल, मेरा टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा, यहां पर मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं, या फिर अपूर्व शर्मा टू फाइव टू के इस इंस्टा अकाउंट पर भी मुझसे कनेक्ट होकर कोई भी जानकारी साझा कर सकते हैं। इन दोनों ही सोशल मीडिया हैंडल्स पर मैं हमेशा आप लोगों के लिए एक्टिव रहता हूं और ऐसे ही लीगल वैकेंसीज लेकर जो भी हमारे फ्रेशर्स या एडवोकेट एक्सपीरियंस के लिए होती है, मैं हमेशा आपके लिए जो है मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर प्रोवाइड करता हूं, तो आप मुझसे यहां पर कनेक्ट होकर कोई भी जानकारी साझा कर सकते हैं।
वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.